दोस्तों SBI Youth for India Fellowship 2022-23 batch के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अब स्टार्ट हो चुके हैं। चलिए डिटेल और अप्लाई का प्रोसेस देख लेते हैं। दोस्तों ये है SBI Youth Fellowship का पेज। यहां पर नीचे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिल जाएगा आपको, जिसके अकॉर्डिंग कोई भी भारतीय नागरिक अप्लाई कर सकता है जिसकी उम्र 21 और 32 साल के बीच में हो। साथ ही कोई भी बैचलर डिग्री candidate अप्लाई कर सकता है और अगर बैचलर डिग्री अभी कर रहे हैं तो वो कंप्लीट हो Fellowship शुरू होने के पहले, बिकॉज इस Fellowship को प्रोसेस होने में एक से तीन महीने का टाइम लगता ही है। अब एप्लीकेशन प्रोसेस देखते हैं। दोस्तों इस लिंक पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तीन स्टेज में सिलेक्शन होता है। फर्स्ट स्टेज में आपको एप्लीकेशन ऑनलाइन भरना है और अप्लाई करना है। स्टेज टू में कुछ मंथ बाद आपको ऑनलाइन असेसमेंट के लिए लिंक मिलेगी। स्टेज थ्री में पर्सनल इंटरव्यू होगा, आप सिलेक्ट होंगे तो SBI Youth India के मेंटर एंड एनजीओ स्टेक होल्डर या एल्यूमिनाई Fellowship के बारे में आपको समझाएंगे डिटेल में। सिलेक्टेड candidate को ईमेल या एसएमएस के द्वारा बताया जाएगा, ऑफर लेटर दिया जाएगा और आप एक्सेप्ट करते हैं ऑफर तो आपको Fellowship से रिलेटेड हर सपोर्ट दिया जाएगा। Fellowship support में पंद्रह हजार रुपयों का अलाउंसेस मिलेगा, हर मंथ एक हजार रुपयों का मंथली अलाउंसेस भी दिया जाएगा और Fellowship के कंप्लीट होने पर सक्सेसफुली फिफ्टी थाउजेंड रुपए भी दिए जाएंगे आपको अलाउंसेस में। आपको थर्ड एसी ट्रेन का फेयर मिलेगा, हेल्थ और पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। मेंटर आपका पूरा ख्याल रखेंगे इस ड्यूरेशन में, इस तरह का सपोर्ट आपको मिलेगा। अब अप्लाई करते हैं तो यहां पर ऊपर एप्लीकेशन प्रोसेस पर क्लिक कीजिएगा, ये अप्लाई लिंक है, इस लिंक को क्लिक कीजिएगा, ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो अब आप अप्लाई पेज पर हैं, यहां पर अपना ईमेल आईडी पुट कर दीजिए और फिर स्टार्ट एप्लीकेशन बटन को प्रेस कीजिएगा। ऐसा करते ही अब आप एप्लीकेशन फॉर्म पर आ चुके हैं। सिक्स स्टेप में एप्लीकेशन को कंप्लीट करना है आपको। फर्स्ट स्टेप में यहां पर अपना नाम दीजिए, यहां सरनेम दीजिए, फिर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिएगा। सेकंड स्टेज में अपना ईमेल एड्रेस दीजिए, पासवर्ड बना लीजिए इस तरह का, उसी पासवर्ड को यहां दोबारा टाइप कर दीजिए। इसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए और नेक्स्ट कीजिए। थर्ड स्टेज में कंट्री को सिलेक्ट कीजिएगा, स्टेट सिलेक्ट कीजिए, डीओबी यहां से सिलेक्ट कर लीजिए, जेंडर पिक कीजिए, करंट सिटी को सिलेक्ट कीजिए, फिर नेक्स्ट कीजिएगा। फोर्थ स्टेप में अपना बैचलर डिग्री का ईयर और मंथ दीजिए, इंस्टीट्यूट का नाम दीजिए, ब्रांच दीजिए, नेक्स्ट कीजिए। फिफ्थ स्टेप में अगर एक्सपीरियंस है कुछ आपको तो यस कीजिए, वरना नो कीजिए। यस किया तो यहां पर ईयर और मंथ दीजिए, एसबीआई में कभी काम किया है तो यस वरना नो कीजिए। अभी काम कर रहे हैं या करते थे उस इंस्टीट्यूट का नाम यहां पर मेंशन कीजिए, नेक्स्ट कीजिए। सिक्स स्टेज में यहां पर एक ऑप्शन पिक कीजिए कि क्यों इस फेलोशिप में अप्लाई कर रहे हैं और नीचे दीजिए कि कहां से आपको इस फेलोशिप का पता चला और इस प्लेटफॉर्म को यहां से पिक कीजिए जो भी सोशल मीडिया से आपको पता चला। इसके बाद रिव्यू और सबमिट पर क्लिक कीजिए। ये है फाइनल एप्लीकेशन, इसका रिव्यू कीजिए और अगर कुछ एडिट करना है तो यहां इस पेज पर क्लिक करके कर सकते हैं, वरना सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे एप्लीकेशन सबमिट हो गई है। ये मैसेज आएगा कि आपको 30 डेज के अंडर मोबाइल या ईमेल पर कांटेक्ट किया जाएगा। तो इस तरह से अप्लाई किया जा सकता है दोस्तों। अप्लाई की लास्ट डेट 30 अप्रैल 2022 है। अभी आपके पास पूरा मंथ है तो आप अप्लाई कीजिए। All the best, bye bye दोस्तों।